हलो इवरिवान वेलकम टू माई चैनल आज की वीडियो में शेयर करूंगी यह डिजाइनर फ्रंट ओपन वैलवेट फ्रॉक की केटिंग स्टिचिंग यह अम्रेला कट स्टाइल में हैं जिसको हमने फ्रंट स्लिट के साथ बनाया है और इसके साथ मैंने यह ब्यूटिफुल का फैबरिक ले रहे हैं तो आप दो से टाइमेटर में भी यह फ्रॉक बना सकते हैं और मेरी फ्रॉक का जो मेजरमेंट है वो आप ही है इसके बाद फ्रॉक के उपर जो हमने डिजाइनिंग करनी है उसके लिए मैंने यहां पर यह ब्यूटिफुल सी लैस लिए यह बहुत के यहां अवैलिबल है उसकी बाद जो कुर्ती का घेरा है नीचे की तरफ उसमें हमने यह बीडेड लैस लगानी है तो यह मैंने 6 मिटर ली है अगर आपके पास यह लैस नहीं है तो आप कोई भी गोटा पट्टी वाली ट्राइंगल लैस भी किनारी पर लगा सकते हैं और की जो चोड़ाई है यह देखिए 11 इंच के करीब है और यहां से हम अपने टॉप आर्ट की लैंथ लेंगे तो उपर से मैंने अनीक्वल फैब्रिक आधा इंच निकाल दिया है उसके बाद टॉप आर्ट की रेडि लैंथ में एक इंच प्लस करके हम माक कर लेंगे और इसक के बाद यहां से शोल्डर का हाफ लेंगे तो मैं सावन इंच ले रही हूं नेक की विट तीन इंच लेंगे और आदा इंच पर कंधी डाउन कर देंगे इस तरह से अब यहां से हम आर्म होल की लैंथ लेंगे तो यह मैं सावन इंच पर माक करके उपर मिला दूँगी इसक इसके बाद कमर की मैं फिटिंग लगा रही हूँ साड़े आठ पर और आगे से हम तेल इंच मार्जनेट कर लेंगे तो यह हमारा फिटिंग का माक है और यह हमारा कटिंग का माक है और जो हमारा कटिंग का माक है यहां से उपर की तरफ आदा इंच माक करेंगे और इस माक को ह पार्ट है इसके आर्मोल के एक्स्टा कटिंग कर लेंगे तो यह हमारे टॉप पार्ट कट हो चुके हैं नेक हम बाद में कट करेंगे फ्रंट नेक में कैनवास पर बनाओंगी और बैक नेक में फैब्रिक पर बनाओंगी अब यहां से देखिए 45 इंच की लैंद पर मैंने व करको फोल कर लेना है ऊपर की साइड जो है वो बंद है और नीचे की खुली साइड है अब यह खुलीसाइड यानि जहां से किनारी है इस पर हम मांक कर देंगे क्योंकि एस इसे हम कट करके निकाल देंगे इसके बाद इस कौर्णर से हम अपनी कमर की गुलाई लेंगे जित 9 इंच पर इस तरह से गुलाई में मार्ग करूंगी और यहां से जो भी लैंट आएगी इसको फॉलो करते हुई पीछे मार्ग कर देंगे इस तरह से अब इन सभी मार्ग को हम एक दूसरे के साथ मिला देंगे और एक बार हम चैक भी कर लेंगे तो यह देखे यह 9.5 इंच है उसमें 1 इंच प्लास करके मार्ग करना है तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने 46 इंच की लैंट पर मार्ग क्या है 45 इंच के राउंड यह तयार हो जाएगी तो देखे मेरे घेरी की जो लैंट है वो 31 इंच आई है अब इस तरह से मैं 31 इंच पर थोड़ी थोड़ी दूर पर मार्ग कर दूँगी ऐसे करके उसके बाद हम इन सभी मार्ग को एक दूसरे के साथ मिला लेंगे इस तरह से तो घेरी की लैंट उतनी ही आएगे जितनी लैंट आपको कुर्ती की एक्स्ट्रा चाहिए सभी मार्ग को हमने इस तरह से मिला लिया है अब इसकी कटिंग करे ध्यान रहे जो हमारी बंद वाली साइड है उस पर हम सीजर नहीं चलाएंगे इसको साइड में कर देंगे और यहां से जो हमारी किनारी है एक्सट्रा इसको कट कर देंगे किनारी को हमें जरूर कट करना है क्योंकि किनारी के ओपर जब हम से लाई करते हैं तो बिल्कुल भी नहीं आती और जोल आता है तो लिजे यह हमारा वन पीज हाफ सरकल कट हो चुका है इस तरह से इसमें कोई भी जॉइंट नहीं आएगा और जहां से यह ओपन है वहीं से हम सिलिट बनाएंगे फ्रंट में इस तरह से अब सिलिट कैसे बनाना है देखिए अगर आप कमर से सिलि देना है ऐसे करके तो जो सिलिट है वो आपकी जस्ट टॉप पार्ट के नीचे यानि कमर से ही बन जाएगा तो जितनी कमर की गोलाई है उसके बाद एक्स्ट्रा हमने एक इंच लिया था तो बस एक इंच सिलिट फोल्ड करने में चला जाएगा और अगर आप मेरे जैसे सि चेंच पर हम इसको सिल देंगे तो यहाँ पर आप कितना सिलिट खोलना चाते हैं उतनी ही लंबाई पर माक कर सकते हैं मैंने यहाँ पर चेंच पर माक किया है अब यहाँ से एक इंच का दबाव लेकर सिल देंगे उसके बाद हमने यहाँ पर सिलिट बनाना है सिलिट बनात हमारी simple sleeve है, sleeve की जो लंबाई है वो मैं 22 इंच पर cut कर रही हूँ sleeve opening मैंने 6 इंच ली है और armhole जो है वो मैंने 9 इंच लिया है, so बिलकुल simple sleeve है, इसकी marking मैंने कर ली है, measurement आपको दिखा दिया है अब इसके cutting कर लेंगे, cutting करने के बाद front की 2 layer जो है इसके बाद हमें top part में neck बनाना है so front में जो neck है वो मैं canvas पर ये वाली shape दे कर बना रही हूँ neck की width मैंने लगबग 6 इंच ली है और neck की जो length है वो मैंने सावनी च ली है, so इस तरह से pasting canvas पर मैंने neck को cut किया और fabric के उपर paste कर लिया है, अब center से center मिलाते हुए हमने यहाँ पर सिलाई करना है उसके बाद quarter is fabric extra चोड़ते हुए cut करेंगे और इसमें cut लगाकर wrong side में turn कर देंगे इसके बाद हम अपना back वाला neck cut करेंगे, तो यह मैं fabric पर बना रही हूँ, इस तरह से मैंने fabric को double fold करके रखा है neck की width में 3 इंच ले रही हूँ, लेकिन marking हमें इसकी पॉने 3 इंच पर करना है क्योंकि एक पर यह दबाव में चला जाएगा इसके बाद neck length जो है वह मैं 5 इंच ले रही हूँ इस तरह से हम neck की shape दे देंगे इसके बाद इसके cutting करेंगे, तो आप चाहें इस strip को अपनी neck के उपर रखकर stitch करेंगे तो दिखें, यहां से हम इसको open कर लेंगे और जो हमारी neck strip है, उसको सीधी तरफ रखेंगे top part की, सीधी side हमने उपर रखी है और strip की wrong side उपर की तरफ अब यहां से इस पट्टी को हमने सिल कर wrong side में turn करना है तो लीजी, यह हमारा front वाला neck इस तरह से तयार हो गया है कैनवास पर बना कर हमने इसको wrong side में turn कर लिया है और यह हमारा back part है तो इसका neck जो है, वो कुछ इस तरह से बनाया है जो strip है, वो भी हमने wrong side में नहीं turn की है पहले हम इसकी कंदी join करेंगे तो कंदी से बराबर मिला कर रखते हुए back neck की जो strip है, वो हम front की तरफ पलटते हुए आधाँच का दबाव लेकर सिलाई लगा देंगे दोनों कंदी ऐसी तरह से सिलेंगे इसके बाद हमारी side की जो fitting है, वो लगा लेंगे आप चाहें तो कंदी जोइन करने के बाद sleeve लगा लें, उसके बाद इसकी fitting कर लें तो दिखिए मैंने top part की कंदी जोइन करने के बाद side से fitting लगा ली है अब हमने इसका घेरा ready करना है तो घेरा ready करने के लिए मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, change पर हमने सीधी सिलाई करकर इस तरह से इसमें slit बना लिये हैं, तो एक इंच का जो दबाव था वो हमने slit में अंदर की तरह fold कर लिया है, इस तरह से और नीचे से जो घेरा था वो भी मैंने quarter inch double fold करके सिलाई लगा दी है, तो इस तरह से यह हमारा घेरा ready हो गया है अब हमने top part के साथ इसे attach करना है उसके लिए हम इसका center देखेंगे, यानि जहां से हमने slit बनाया है, वो ही हमारा front का center है, और just उसके पीछे back का center है, तो यह हमारे front की गुलाई है, उस पर आदा inch का दबाव लेकर सिल देना है तो बस यहां पर ध्यान रखना है, जो front का center है, वो बिल्कुल front में आना चाहिए और जो back का center है, वो back में आना चाहिए, तो इस तरह से जो हमारा घेरा है, वो top part के साथ attach हो जाएगा, simply top part को घेरे से हमने इस तरह से attach कर लिया है इसके बाद हमने less लेनी है तो यह हमारी golden designer less है जिसको हमने slit से यहां से लगाना है तो एक side से हम कहीं से भी start करेंगे नीचे से और इसको center उपर neck के center में यहां तक लेके जाएगे उसके बाद जो neck की shape है उस तरह से हमने turn करना है इस तरह से और अब इसके उपर सिलाई लगानी है तो यह जो less है यह दो सिलाई के साथ लगेगी और इसी तरह से यह वाली जो less है हम दूसे side में भी लगाएंगे ऐसे करके तो दोनो side में less जो है जैसे ही करके लग जाएगी इस तरह से इसके बाद हमने अपनी beaded less लेनी है जो घेरे में लगानी है तो घेरा हमने fold कर लिया है तो यहां से हम यह less लगाना स्टार्ट करेंगे जो इसके beads हैं वो हम बाहर की तरफ निकालेंगे और इसके उपर जो strip है वो अंदर की तरफ कर देंगे एंड फैब्रिक के उपर किनारी किनारी पर सिलाई लगा लेंगे पूरे घेरे में यह less लगानी है इस तरह से और front में जो हमने यह less लगानी है यह slate से start करके इस side में neck तक end की है और इसी तरह से दूसरे side में भी अब हमने इसके sleeve ready करनी है तो sleeve opening fold करने के बाद मैंने इसके उपर same less लगाई है इसके बाद हम sleeve की fitting करेंगे और उसके बाद अपनी कुर्ती के साथ attach कर देंगे तो इसी सिलाई के साथ हमारी यह designer front open velvet frog तयार हो चुकी है और इस frog के साथ मैंने यह एक portly bag बनाया है जो same fabric और same less के साथ design किया है इस portly bag की जो वीडियो है वो मैं अपने second channel जयदे tutorials पर post कर चुकी हूँ लिंक आपको इसी वीडियो के first pin comment description box और end skirt पर मिल जाएगा और इस frog के साथ आप straight pen बना सकते हैं इसके लिए आप velvet fabric टापटा फैबरिक या फिर ब्रॉकेट फैबरिक ले सकते हैं तो मैं भी इसके उपर straight pen ही बनाऊंगी जो की same velvet fabric से बनाना है और अगर आपकी machine velvet के उपर सही से सिलाई नहीं देती बड़े बड़े टाके आते हैं या फिर कपड़े में जोल आता है तो उसके लिए आपको 11 नंबर की needle का यूज करना चाहिए जो की velvet fabric के लिए ही बनी है और अगर needle change करने से भी स्लाई प्रॉपर सही से नहीं आ रही है तो आप अपनी machine को mechanic को दिखाएं जो की वो repair करेगा और velvet fabric according उसकी stitch की setting भी कर देगा तो चलिए यहां कर video complete होती है उमीद करूंगी ये video ये design आपको पसंद आया होगा और आपने video को like करके share कर दिया होगा साथ यसाथ channel को भी subscribe कर लिजे क्योंकर मैं हमेशा इस तरह की useful video post करती रहती हूँ thanks for watching this video